पिछले उस दिनों में हमें काफी सजेशन आया है कि वेज़िटेरियन के साथ उन लोगों के लिए भी मसल गेन की डाइट बताएं जो वेज़िटेरियन है बट एग्स कंजूम करते हैं इस वीडियो में हम एगिटेरियन डाइट प्लाइन शेयर करेंगे जो आपके मसल बिल्डिन के टार्गेट के लिए बेनिफिशल है इस वीडियो में हमने डाइट प्लाइन इवनिंग वर्काउट सेशन के हिसाब से डिजैंड किया है जिसे आप अपने वर्काउट टाइमिंग के हिसाब से चेंज भी कर सकते हैं चलिए बिना देरी किये मसल गेंडिंग डाइक प्लान को डिसकस करते हैं दिन की शुरुआत आप आधे स्कूव वेब रोटीन से करें जिसे आप एक ग्लास या धाई सो मिलेटर दूर में मिलाएं एंड इसमें दो ग्राम अशोगंधा एंड एक टी स्पून हनी भी मिला दें ये ड्रिंक आपकी बोडी को सोने के दोरान लंबी फास्टिंग के बाद रिप्लैनिश करने के लिए बहुत हल्प करेगा वे प्रोटीन एंड शोगंधा के बारे में डेटेल इंफोर्मेशन के लिए आप हमारी ये वीडियो देख सकते हैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया गया है सेकंड मील है दिन की में मील तैट इस ब्रेकफास्ट जिसमें आप तीन एगवाइट्स एंड एक होल एक का ओली वाइल यूज़ करके ओमलेट बढा लें इसे दो या तीन ब्रेट पे टू स्पून पीनेट बटर लगाके सेंड़्विच बना के खाएं या फिर ओमलेट पे पीनेट बटर लगाकर एक कप ओट मील के साथ कंजूम करें चलते हैं अगली मील मीन्स मिड्मोरिंग स्नेक की तरफ जिसमें आप एक एपल औरेंज या कोई भी सीजमेट फूट कंजूम करें उसके साथ एक मुठी भर बदाम भी खाएं इसके साथ एक कप चॉप ब्रॉकली या कॉली फ्लावर पे एक टी स्पून फ्लेक सीट स्पिंकल करके कंजूम करें और साथ ही तीन बॉइल एक वाइट भी कंजूम करें फूर्थ मील है दिन की सेकिंड मेंड मील या इस लंज जिसमें आप एक बड़ा बावल ब्राउन राइस एक बावल किड्नी बीस जो की कुट हो या बॉइल उसके साथ खाएं एंड आप इस पे 25 तु 30 ग्राम पीनट एंड टू बॉइल एक चॉप करके या फिर एक की भुर्जी बनाके डाल के कंजूम करें नेक्स है प्री वर्काउट मील जो आप वर्काउट से करीब तेल घंटा पहले लेंगे इसमें आप करीब 200 ग्राम शगरकंदी या फिर वाइट पटाटो को बॉइल करके या ग्रिल करके एक कप लो फैट योगर्ट में डाल के कंजूम करें साथ ही एक मीडियम बनाना एंड 3-4 एक वाइट भी कंजूम करें वर्काउट से 25-30 मिनट पहले आप एक प्री वर्काउट ड्रिंक लें जिसमें आप एक ग्लास चकूंदर का जूस या ब्लैक कोफी के साथ 200-500 ग्राम ट्रैबलस और 2-5 ग्राम मशोगंदा कंजूम करें ये ड्रिंक आपको इंस्टन्ट पावर देगा और स्ट्रेंद देगा एंजिम में आपकी पर्फोर्मर्स बाहो बली से कम नहीं होगी गोक्षुरा के बारे में डेटेल में जानने के लिए आप हमारी ये वीडियो देख सकते हैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया गया है अगली मील है पोस्ट वर्क आउट मील जो की मसल रिकवरी और गेन के लिए बहुत इंपोर्टन है इसमें आप एक लाजबाल ओट मील जो की स्किम्ड मिल्क में कुपड हो उसमें एक स्कूप वे प्रोटीन, एक से दो टेबल स्पून हनी और दो टेबल स्पून पीनट बड़र डाल के खाए वे प्रोटीन को अलग से पानी में मिक्स करके भी कंजूम किया जा सकता है इसके साथ आप एक मीडियम मनाना भी कंजूम कर लिए अब बात करते हैं दिन की थर्ड में मिल डेट इस डिनर की इसमें आप 100 ग्राम बॉयल पाला के और स्पीनेच के साथ 50 ग्राम बॉयल स्वीट कॉर्ण मिक्स करके एंड इस पे फ्लेक सीड स्पिंकल करके कंजूम करें साथ ही तीन से चार ब्राउन बेड या दो इंडियन चपाती तीन से चार एग वाइट करी के साथ कंजूम करें या फिर बेस्ट ऑप्शन है कि आप स्पीनेच कॉर्ण एंड चॉप्ड बॉयल डैक को मिक्स करके ड्रेट सेंविच बना लें और उपर से काला नमक डालके कंजूम करें जो की एक बहुत ही टेस्टी ऑप्शन भी है दिन की लास्ट मिल जो की आपको सोने से पहले लेनी है उसके लिए एक ग्लास युकवाम डबल टोन मिल्क में धाइसो से पांसो ग्राम ट्रेबलस एंड दो से धाई ग्राम अशोगंदा के साथ एक से दो स्पून हनी मिला कर पिये एस वीडियो में दी गई नॉलेज आपके जरूर काम आएगी अगर आपके इस वीडियो से जुड़े कोई भी सवाल या सजेशन्स हो तो प्लीज कमेंट करें हमारी बाकी nutrition related वीडियो लाइक vegetarian, diet for muscle gain etc. देखना ना भूलें regular updates के लिए YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें Facebook पेज Fitness Rockers को लाइक करें, share करें हमारी site fitnessrockers.com को विजित करें and let the fitness rock